हेलो एवरिवन तो आज वीडियो में आपको वताने वाले हैं कि आप जब भी फेस्बुक पर वीडियो अप्लोड करते हों मैं फेस्बुक की बाद नहीं करो फेस्बुक पेज पर जब भी आप वीडियो अप्लोड करते हो जैसे कि में पर मेरा यह Facebook page है जब भी मैं Facebook पर यहाँ से आपको यह बीडियो अप्लोड नहीं कर सकती हूँ तो आपको मैं बताना चाहूँ कि आप कैसे वीडियो अप्लोड कर सकती हो लाइक अप जब जाते हो Creator Studio app में यहाँ पर जाते हो इस फेखलिक करते हूं उपर वाले आइकन पर अप चाहू तो है से वीडियो फो टू लाइफ श्ट्रीम कर सकते हो तो यहां पर मैं जैसे वीडियो मैं जाता हूं औल्मोस्ट फान छे दिन पहले जैसे कि आप देख सकते हूं गूंगा अंदा भहरा की यह वीडियो है यहाँ पर टाइटल लगा के यहाँ पर मतलब टाइटल बाद में भी लगा सकते हैं यहाँ पर आपको थमनेल लगानी होती अपलोड इमेज में जाके अब कोई भी अपन यहाँ से लग जाएगी लेकिन यहाँ पर एक प्रॉब्लम आती है कि यहाँ पर आप टैग लगा सकते हो जब आप टैग नहीं लगा होगे तो वीडियो आपकी चलेगी नहीं ठीक है तो यहाँ पर हम क्या करते हैं नेक्स्ट पर कर देते क्लिक एंड यह अपलोड होने अब पब्लिस कर दें नीचे ठीक है पब्लिस को अपसन आएगा लेकिन यहाँ पर देख सेव एंड डिफार्ट लिखके दे रहा है तो यह वीडियो अपलोड होने लग जाएगा देन यह मेरा पहले से वीडियो अपलोड है और यह मैं बता दूँ देख सब्सक्री अपलो लाइक मैं यहाँ से गूगल ब्रॉजर ओपन करूंगा जैसे में से ओपन करूंगा तो आपको यहाँ पर सिमली सर्च में जाना है सर्च में आप चाहो तो nurture स्टूडियो सर्च कर सकते हैं यहां पर यहां पर इंटरफेस उत्पन हो जाएगा नेट के साप से ठीक है यहां पर आपको डेक्स टोप साइट ओपन करें इस वाले बॉक्स को किलिक करना है भरना है जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यह computer size में open हो जाएगा यहाँ पर आपको upload video का option पहले इधर मिलता था इस site पर ठीक है इस site पर आपको पहले upload option मिल जाता था लेकिन अब यहाँ पर नहीं आता है अब आपको यहाँ पर create a new option मिलता है यहाँ पर जैसे पर आपको अपको फाइल से लेक्ट करता हूँ आपको फाइल को जाकती है अप आराम से अपने गलेरी अपने अपने वीडियो को ले सकते हो जहाँ भी आपने एडिट करके रखेए जयसे कि other album में जाऊंगा मैं अगर album में जाने बाद मेरा फोल्डर है export export को select करने बाद मेरी अन्दा वहरा की यह वीडियो है ठीक है यहाँ से मैं कोई भी बीडियो select कर सकता हूँ जैसे कि यह 10 सेकंड वाली example के लिए कर लिता हूँ जैसे इसे मैंने टाइटल only example के लिए मैं बता रहा हूँ आप यहाँ पर भी 100 जैसे 100 अंक का होता है उसी तरीके साप यहाँ पर 100 digit का लगा सकते हो टाइटल तो यहाँ पर मैं एक्जेंपल के लिए अंदा भहरा लिख दिया और यह डिस्क्रिप्शन है नीचे वाला यह टाइटल है यहाँ पर जो आपका होता है यह यह टैग होता है जैसे कि आप यूटूब में लगाते हो पाइटी स्टूडियूम जाके तो यहाँ पर मै तो यहाँ पर नीचे मैं दिखाना चाहें कि कितना वीडियो मेरा अप्लोप हो चुका है ten second पर भी आपको मिल जाएगा the thumbnail के लिए आपको यह पर पकी पिक्चर किरी उलगी ऐसी हदिने कि ब्लाउज करों पर टॉन पराउजर में जाने के बार्ड आपको सब्सक्री चले जाना होगा अपन record मने बताया था यहाँ पर जो में Gabriel आनगे रखला अपाई यहाँ पर देखो तो मेरा अंदा भेरा वाला एक thumbnail है तो वो मैंने select किया एंड यहाँ पर देखो तो यह thumbnail लग चुगा है एंड थमने लगने के बाद आप चाहो देखे से save and default ही upload करें तब बाद में जब upload हो जाए complete हो जाए title लग जाए सब कुछ लग जाए उसके बाद आप इसे publish करें तो यहाँ पर देखो नीचे मुझे next का option मिल रहा है तो मैं सीधा next पे ही किलिक करूँगा ठीक है next पे जी नीचे option मिलता है मुझे सबसे यहाँ पर देखो publish का option आ अब यहाँ पर आपको save and default का option मिलता है यहाँ पर यह Facebook के rule होते कि अगर आपके तीन वीडियो त पेस्बूक के लिए और यहाँ पर add प्लेश्ट आप चाहो तो अपनी प्लेश्ट बना सकते हुए जैसा कि मेरी प्लेश्ट इसमें पहले हैं तो पहले हम save and default कर लेते हैं से ठीक है जैसे हम save and default करें तो इससे बैटर रहता है पहले save and default अपलोड करें और उसके पॉसके लांगता है फेस्बुक पर अगर आपको अपना फेस्बुक पेज कराना है तो तीन मिनट से लॉंग वीडियो होना चाहिए तीन मिनट एक से उपर वीडियो हो तब देख से मैंने सब अगर आपकी फेस्बुक का एक रूल होता है फेस्बुक पेज का कि अगर आपने कोई वीडियो अप्लोड किया है अगर आप उसे दुबार प्लोड करओंगे है तो आप तरहीं सबस्क्राइब